अगर आपके पास भी ration card है और आप फ्री में राशन का लाभ ले रहे हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि 31 दिसंबर तक लाभार्थियों को ration card से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे, अन्यथा लाभार्थी का राशन बंद हो जाएगा। साथ ही साथ जो ration card है वह भी निरस्त कर दिया जाएगा अगर लाभार्थी 31 दिसंबर, जी हाँ 31 दिसंबर तक वह कार्य नहीं कराते हैं। 31 दिसंबर 2024 इस तारीख को आप याद रखिएगा। अगर आप यह कार्य नहीं कराते हैं तो आपका फ्री मिलने वाला जो राशन है वह भी बंद हो जाएगा और आपका ration card भी डिलीट कर दिया जाएगा, निरस्त कर दिया जाएगा। अब चाहे आप किसी भी राज्य में क्यों ना रहते हों, चाहे आपका राज्य आंध्र प्रदेश हो, असम हो, छत्तीसगढ़ हो, दिल्ली, हरियाणा, झारखंड, बिहार, पंजाब, गुजरात, गोवा, असम, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, कोई सा भी आपका राज्य है, आपको यह कार्य करने बहुत ज़रूरी है क्योंकि सरकार free ration पूरे भारत देश में बांट रही है। अब बात आती है कि ration card लाभार्थियों को अपने ration card के लिए कौन सा कार्य कराना होगा जिससे कि लाभार्थी को समय पर राशन मिलता रहे। अब उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, आपको बताना चाहेंगे कि सरकार द्वारा जो राशन दिया जा रहा है वह बिल्कुल मुफ्त में दिया जा रहा है, चाहे लाभार्थी किसी भी राज्य में क्यों ना रहता हो। अब लाभार्थी को अपने ration card से क्या करना है, केवाईसी कराना होगा। जी हाँ, जो सरकार ने अनिवार्य कर दिया है, केवाईसी के बिना लाभार्थी को जो free ration दिया जा रहा है वह अब नहीं दिया जाएगा। अब यह कार्य 31 दिसंबर 2024 तक अनिवार्य किया गया है। चाहे आपके पास एपीएल ration card हो, चाहे आपके पास बीपीएल ration card हो, या फिर आपके पास अंत्योदय ration card हो, कोई सा भी ration card आप रखते हैं, आपको यह कार्य कराना ही होगा। साथ ही आपको बता दें कि केवाईसी कराने के लिए आप अपने नज़दीकी जो राशन डीलर है, राशन डीलर के यहाँ पर जाकर आप केवाईसी जरूर करा लें। अब तक लाभार्थियों ने जो आधार सीडिंग करा रखी है वह आधार सीडिंग जो कराई है वह करीब यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह करोड़ से अधिक लाभार्थियों ने अभी तक केवाईसी करा ली है तीन अक्टूबर तक। यहाँ पर डेट दी गई है तीन अक्टूबर तक लाभार्थी आधार सीडिंग जो है वह करा चुके हैं और जिन व्यक्तियों ने अभी आधार सीडिंग नहीं कराई है वह भी जरूर करा लें। कुल ration card लाभार्थियों की जो संख्या है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है। उत्तर प्रदेश की हम बात कर रहे हैं, कुल ration card जो हैं वह यहाँ पर उनकी संख्या दी गई है तीन अक्टूबर तक जितने भी ration card बनाए गए हैं सभी लाभार्थियों की। ठीक है, तो जितनी जल्दी हो सके आपको यह कार्य कराना होगा, चाहे आपके पास कोई सा भी ration card क्यों ना हो, आप किसी भी राज्य में क्यों ना निवास करते हो, यह कार्य आप जल्द से जल्द करा लें। लेकिन आधार सीडिंग कराने से पहले भी आपको बताना चाहेंगे कि आपके आधार कार्ड में, जी हाँ, आपके आधार कार्ड में किसी भी प्रकार की कोई गलती नहीं होनी चाहिए, न आपके नाम में और न ही आपके किसी भी एड्रेस में कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। और साथ ही आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर भी लिंक होना चाहिए ताकि आपकी आधार सीडिंग कंप्लीट हो सके, क्योंकि आपके आधार कार्ड में जो भी नंबर लिंक होगा उस पर दोस्तों वन टाइम जो पासवर्ड है, जो ओटीपी है वह आएगा और वह ओटीपी फिल करने के बाद ही आपका जो केवाईसी है कंप्लीट हो पाएगा। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों के जवाब दिए जाएंगे। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया अभी आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नए स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।